दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले नालंदा में जमीन विवाद को लेकर दो पक्षों के वीच जमकर मारपीट में धारदार हतियार से बार कर चार लोगों को जख्मी कर दिया गया दरसल गटना नालंदा जिले के नूरसराय थाना चेत्र अंतरगत अजनौरा गाउं में घटी है जिसमें अजनौरा गाउनिवासी रबिंद्र कुमार, रूहीत कुमार, वीजे कुमार सिन्हा एवं मिर्तुन्जे कुमार सिन्हा गंबिर रूप से जक्मी हो गए जखमी रविंद्र कुमार ने गटना के संबंद में दूसरे पक्च के उपर आरोप लगाते हुए कहा कि घर के समी पी ये बैठे हुए थे इसी दोरान दूसरे पक्च के लोगों ने इनके उपर धारदार हतियार से जानलेवा हमला किया जिससे ये बुरी तरह से जखमी हो गए हमला होते देखकर अन्य जखमी तीनों लोगों ने इनके बचाने की कोसिज की और इसी दोरान दूसरे पक्च के लोगों ने इन लोगों पर धारदार हतियार से बार कर दिया जिससे एक पक्च के चार लोग जख्मी हो गए वह इस गटना में दूसरे पक्च के लोग भी चोटिल हुए है गटना के बाद नूर सराय थाना की पुलीस पहुँच कर मामले की चानवीन में जुट गई है सभी घायलों को इलाज के लिए बिहारसरिप सदर अस्पताल भरती कराया गया है जबकि चार घायल में एक व्यक्ति को गंभीर हालात में बिमसरेफर किया गया है वहीं दोनों पक्च के तरब से थाने में आवेदन दिया गया है जिसकी जाच की जा रही है दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले